नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि स्कूल और कॉलेज को खोलने को लेकर लेटेस्ट अपडेट क्या आया है, कि कब स्कूल और कॉलेज दोनों की खबरें आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो लास्ट तक पूरा देखना, आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले मैं देना चाहता हूं खुशखबरी उन सभी छात्रों को, क्योंकि सरकार ने फीस को लेकर निरंतर बना रहे दबाव वाले स्कूलों को नोटिस जारी किया है। कल ही बिरला स्कूल को डीओ ने नोटिस जारी किया है कि आप इस सिचुएशन के अंदर फीस कैसे ले सकते हैं। तो आपके भी स्कूल अगर फीस मांग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि क्योंकि डीओ को नोटिस जारी हो चुका है कि स्कूल अभी इस संकट के कोरोना काल में फीस नहीं ले सकते। सबसे पहले बात करते हैं कॉलेजों को लेकर। कॉलेज परीक्षाओं के बाद अब कॉलेजों में पढ़ाई को लेकर भी गर्मा गर्मी स्टार्ट हो चुकी है कि कॉलेजों को कब से खोला जाए और जो नए छात्र हैं जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर लिए उनके लिए कॉलेजों के अंदर क्या व्यवस्था की जाए। तो बड़ी खबर आपके लिए यह है कि कॉलेजों में इस बार बिल्कुल ही अलग तरीके से पढ़ाई होने वाली है। और पढ़ाई के अंदर क्या है कि अगस्त अट्ठाईस तक तो आपके फॉर्म चलेंगे, यानी जो ट्वेल्थ नए पास करके आए हैं उन्हें अगस्त महीने के अंदर तो प्रवेश दिया जाएगा। सितंबर से पढ़ाई शुरू होगी कॉलेजों के अंदर, वो भी ऑनलाइन। इससे आप यह समझ सकते हैं कि जब कॉलेजों के अंदर ऑनलाइन परीक्षाएं करवाने के बाद ऑनलाइन पढ़ाई शुरू कर रहे हैं तो स्कूल और कॉलेज खोलना मुश्किल ही है। सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान रखने वाली यह है कि ऑनलाइन ही पढ़ाई शुरू होगी, कॉलेज खोले नहीं जाएंगे। एक सितंबर तक कोई भी कॉलेज नहीं खुलेगा, ये खुद आज कहा गया है, ऑफिशियल अखबार की खबर है। अब स्कूलों को खोलने को लेकर मैं बात करूंगा। स्कूलों को खोलने को लेकर ये अपडेट है कि स्कूल पाँच सितंबर तक नहीं खुलेंगे पूरे भारत के अंदर। पहला राज्य बना है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने कहा है कि वो पाँच सितंबर से ही स्कूलों को खोल देगा, लेकिन इससे पहले कहीं भी स्कूल को खोलने को लेकर कहीं गाइडलाइन नहीं जारी हुई है। केवल एक ही राज्य है भारत के अंदर जिसने स्कूलों को खोलने को लेकर आगे कदम बढ़ाया है, वो है आंध्र प्रदेश। आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि जब छात्रों, कॉलेज छात्र जो कि वयस्क हैं, उनकी परीक्षाएं होने के बाद अगर सितंबर तक उनके स्कूल नहीं खोले जा रहे हैं तो फिर स्कूलों को खोलने का सवाल ही नहीं उठता, आपकी ऑनलाइन ही पढ़ाई जारी रहेगी। पाँच सितंबर तक स्कूल नहीं खोले जाएंगे।